So hello guys, welcome back to my channel at the rate doctor study. Guys this is Manjeet and आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं प्रत्यक्ष प्रमाण के बारे में। पिछले वीडियो में हम लोग ने बात किया था कि प्रमाण और pareeksha क्या होती है और उसके बाद हम लोग ने बात किया था आप्तोपदेश प्रमाण के बारे में। इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रत्यक्ष प्रमाण क्या होते हैं, प्रत्यक्ष प्रमाण की निरुक्ति के बारे में, प्रत्यक्ष प्रमाण के लक्षण के बारे में, साथ ही साथ प्रत्यक्ष प्रमाण के क्या भेद होते हैं और उनकी क्या उपयोगिता है आयुर्वेद शास्त्र में, इन सभी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं प्रत्यक्ष प्रमाण में प्रत्यक्ष प्रमाण की निरुक्ति के बारे में। तो जो प्रत्यक्ष शब्द है ये क्या है, दो शब्दों से मिलकर बना है, एक प्रति और दूसरा अक्ष। तो प्रति का मतलब क्या होता है सामने, और अक्ष का मतलब होता है कि आँख। तो इस तरह से हम ये बता सकते हैं कि प्रत्यक्ष का अर्थ क्या होता है कि जो भी आँख के सामने वस्तु रहती है या फिर जो भी चीज़ें आँख के सामने होता है उसे हम प्रत्यक्ष कहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो प्रशस्त पाद भाष्य हैं उन्होंने एक श्लोक दिया है, एक सूत्र दिया है जिसमें वो कहते हैं कि अक्षम अक्षम प्रतिपद्यते इति प्रत्यक्षम। मतलब यहाँ पे उन्होंने बोला है कि जो अक्ष शब्द दिया है जिसका हम यहाँ पे क्या अर्थ ले रहे हैं, आँख, लेकिन यहाँ पे वो बोले हैं कि अक्ष का यहाँ पे सिर्फ केवल आँख जो है ये अर्थ नहीं लेना है, बल्कि यहाँ पे अन्य इंद्रियों का भी ग्रहण करना चाहिए। इसका अर्थ फिर ये हो जाता है कि जो ज्ञानेंद्रिय हैं, ज्ञानेंद्रिय में क्या आ जाते हैं, आँख हो गए, कान हो गए, नाक हो गए, मतलब जो पंच ज्ञानेंद्रिय हैं इनके द्वारा जो भी ज्ञान उत्पन्न होता है उसे हम क्या कहते हैं, प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं। तो प्रत्यक्ष ज्ञान का जब हम निरुक्ति लिखते हैं तो हम ये सूत्र लिखते हैं अक्षम अक्षम प्रत्युत्पद्यते इति प्रत्यक्षम, और इसका अर्थ लिखते समय ये बताया जाता है कि जो भी ज्ञानेंद्रियों से उत्पन्न ज्ञान है उनको हम लोग क्या कहते हैं, प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है प्रत्यक्ष ज्ञान के लक्षण के बारे में कि प्रत्यक्ष प्रमाण के क्या-क्या लक्षण होते हैं। तो चरक संहिता में सूत्र मिलता है कि आत्मे इंद्रिय मनो अर्थानाम सन्निकर्षात् प्रवर्तते व्यक्ता तदात्वे या बुद्धि ही प्रत्यक्षम सा निरुच्यते। मतलब इसका अर्थ क्या निकल कर आता है कि आत्मा, इंद्रिय, मन और अर्थ। आत्मा, इंद्रिय, मन और अर्थ, यहाँ पे जो अर्थ है उसका मतलब क्या है कि जो भी ज्ञानेंद्रिय है उनके विषय जैसे शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध। तो जब भी इनका क्या होता है, सन्निकर्ष होता है। सन्निकर्ष मतलब एक साथ जब आते हैं, इनका जब संयोग होता है, उसके वजह से जिस बुद्धि का यहाँ पे हमें क्या होता है, तत्क्षण प्राप्त होता है या फिर जो बुद्धि उत्पन्न होती है उसे क्या बोला जाता है, प्रत्यक्ष कहा जाता है। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं प्रत्यक्ष प्रमाण के लक्षण में कि आत्मा, इंद्रिय, मन और अर्थ, इनके संयोग से जो बुद्धि उत्पन्न होती है उसे क्या कहा जाता है, प्रत्यक्ष कहा जाता है। साथ ही साथ तर्क संग्रह ने भी एक सूत्र दिया है, इसके अनुसार क्या बोला गया है कि इंद्रियार्थ सन्निकर्ष जन्य ज्ञानम प्रत्यक्षम, मतलब इंद्रियों के और उनके अर्थों के सन्निकर्ष से जो ज्ञान उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं, प्रत्यक्ष कहते हैं। तो इंद्रियों का, इंद्रिय मतलब क्या, कर्ण हो गए, नेत्र हो गए, नासिका हो गए, मुख हो गए, इन सब के जो अर्थ है, जैसे कि शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, इनका जब एक दूसरे के साथ सन्निकर्ष मतलब संयोग होता है तो उसके वजह से जो ज्ञान उत्पन्न होता है उसे क्या कहा जाता है, प्रत्यक्ष कहा गया। तो ये दो चीज़ें रहती हैं जो कि आपको प्रत्यक्ष प्रमाण अगर लिखने के लिए आता है तो उसमें सबसे पहले लिखना रहेगा कि प्रत्यक्ष प्रमाण की निरुक्ति क्या है, जिसमें आपको प्रस्तुत भाष्य का ये सूत्र लिख सकते हैं और उसका ये अर्थ लिख सकते हैं। वहीं पे जो प्रत्यक्ष प्रमाण के लक्षण लिखते समय आप इनमें से कोई भी एक सूत्र लिखकर उनका एक्सप्लेनेशन आप दे सकते हैं। अब आगे आता है प्रत्यक्ष प्रमाण के भेद, मतलब प्रत्यक्ष प्रमाण के कौन-कौन से टाइप्स हैं। तो इसमें बेसिकली मुख्य दो भेद देखने को मिलते हैं, दो टाइप देखने को मिलते हैं, जिसमें आता है निर्विकल्पक प्रत्यक्ष और सविकल्पक प्रत्यक्ष। तो निर्विकल्पक प्रत्यक्ष क्या होता है, इनडिटर्मिनेट डायरेक्ट परसेप्शन। तो इनडिटर्मिनेट मतलब कि जिसका एकदम अच्छे से ज्ञान न हो पाए उसको इनडिटर्मिनेट बोलते हैं, और डिटर्मिनेट मतलब क्या, अच्छे से उसका डायरेक्ट परसेप्शन हो पा रहा है। तो हम पहले निर्विकल्पक प्रत्यक्ष के बारे में बात करेंगे। तो तत्र निष्प्रकारकम ज्ञानम निर्विकल्प, मतलब यहाँ पे जो विकल्प हम देख रहे हैं बार बार, विकल्प जो शब्द आ रहा है उसका मतलब क्या होता है कि अंशांश कल्पना, मतलब किसी एक वस्तु के हर एक अंश का जब ज्ञान होता है तो उसको वैकल्पिक ज्ञान कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे निर्विकल्पक ज्ञान का जो हम लोग ने सूत्र देखा उसमें क्या बताया गया है कि जो वस्तु के अंश अंश के ज्ञान को विकल्पक या प्रकारक ज्ञान कहते हैं। जो हम लोग ने अभी देख लिया कि वस्तु के हर एक पार्ट का, हर एक अंश का जब ज्ञान हो तो उसको विकल्पक या फिर प्रकारक ज्ञान कहते हैं। अब जिस ज्ञान में जिस ज्ञान में वस्तु के अंश अंश का ज्ञान न होकर केवल यह प्रतीत होगा कि एक वस्तु मात्र है, उसे निर्विकल्पक या फिर निष्प्रकारक ज्ञान कहते हैं। इसका उदाहरण देते हैं, जैसे मतलब कोई अगर वस्तु दूर है तो हम बस क्या देखते हैं कि वहाँ पे कुछ तो खड़ा है, लेकिन हमें उसका ये पर्सनली उसको पर, आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि शायद वो खड़ा है या फिर कोई एक स्पेसिफिक पर्सन है, बस इतना हमें पता चलता है कि वहाँ पे कोई खड़ा है। तो इस तरह के जब ज्ञान होता है तो उसको क्या बोला जाता है, निर्विकल्पक प्रत्यक्ष ज्ञान बोला जाता है। उदाहरण यहाँ पे दिया गया है कि यदि कोई वस्तु दूर स्थित हो तो उस वस्तु की केवल प्रतीति मात्र होती है, उसका अंशांश स्वरूप अर्थात उसका नाम, विशेषता आदि का ज्ञान नहीं हो पाता। ऐसे प्रत्यक्ष ज्ञान को हम क्या कहते हैं, निर्विकल्पक ज्ञान कहते हैं। तो जब भी आप निर्विकल्पक प्रत्यक्ष लिख रहे हैं तो आप सूत्र लिख सकते हैं कि तत्र निष्प्रकारकम ज्ञानम निर्विकल्पक, मतलब जिसमें अंशांश का ज्ञान नहीं होता, केवल यह प्रतीत होता है कि वहां पे कोई वस्तु मात्र है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, निर्विकल्पक प्रत्यक्ष कहते हैं। इसके बाद दूसरा आता है सविकल्पक प्रत्यक्ष। तो ये एकदम उसके अपोजिट है। तो इसमें क्या है, सप्रकार कर ज्ञानम savikalpak, मतलब जिस प्रत्यक्ष ज्ञान में वस्तु के नाम, विशेषता आदि का ज्ञान होता है उसे सविकल्पक ज्ञान कहते हैं। जैसे दित्तो अयम मतलब यह लकड़ी का हाथी, मतलब आप कोई वस्तु अगर दूर रहे, यही लकड़ी का हाथी बहुत बड़ा रहता है लेकिन फिर भी बहुत दूर रहता तो आपको बस दिखता कि हाथी है, आप ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाते वहाँ पे कि वो हाथी किसका बना हुआ है। बेसिकली आप क्या समझते कि वो जिंदा हाथी है या फिर लिविंग है, लेकिन वही जब पास में है तो आपको पता चल रहा है कि लकड़ी का हाथी है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि आप उसके विशेषता का भी ज्ञान कर पाते हैं, तब इस ज्ञान को हम लोग क्या बोलते हैं, savikalpak प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं। साथ ही साथ ब्राह्मणो अयम मतलब यह ब्राह्मण है। अब अगर वही दूर रहता इंसान तो आपको बस इंसान दिखता, लेकिन पास में है तो वो आपके उसके वेशभूषा को देखकर आप क्या बोल सकते हैं कि ये ब्राह्मण है। साथ ही साथ श्यामो अय मतलब यह श्याम है। तो इस तरह से क्या है, जब किसी एक वस्तु को आप अच्छे से पहचान पाते हैं, उसके विशेषता को जान पाते हैं और उसके अंशा अंश का क्या होता है आपको ज्ञान होता है, तो उस ज्ञान को हम लोग क्या बोलते हैं, savikalpak प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पे कि ये हो गया क्या हो प्रत्यक्ष प्रमाण के मुख्य दो भेद। अब यहाँ पे जो हम लोग ने savikalpak प्रत्यक्ष देखा उसके भी भेद हमें देखने को मिलते हैं, जिसमें आता है लौकिक प्रत्यक्ष और अलौकिक प्रत्यक्ष। तो लौकिक प्रत्यक्ष क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं। तो इंद्रियों का या फिर विषयों का इंद्रियों से प्रत्यक्ष संबंध होकर प्रत्यक्ष ज्ञान का होना लौकिक प्रत्यक्ष कहलाता है। मतलब जब हम कोई चीज़ देखते हैं और उसका डायरेक्ट हमें परसेप्शन मिलता है तो ऐसे परसेप्शन ऑफ नॉलेज को हम लोग क्या कहते हैं, लौकिक प्रत्यक्ष कहते हैं। अब ये जो लौकिक प्रत्यक्ष है इसके भी दो भेद देखने को मिलते हैं। लौकिक प्रत्यक्ष में जो पहला भेद आता है वो होता है बाह्य लौकिक प्रत्यक्ष। बाह्य लौकिक प्रत्यक्ष मतलब जो हम अपने इंद्रियों द्वारा, मतलब जो हमारे आँख कान नाक जो आदि हमारे चश-, पंच इंद्रिय है, पंच ज्ञानेंद्रिय है, उनके द्वारा जो हम ज्ञान करते हैं उसको क्या बोला जाता है, बाह्य लौकिक प्रत्यक्ष। तो क्या बोला गया है, बाह्य इंद्रियों द्वारा ज्ञात बाह्य लौकिक प्रत्यक्ष कहते हैं। यह पांच प्रकार का होता है। जो पांच इंद्रिय हैं वो जो ज्ञान ग्रहण करते हैं उनको बाह्य लौकिक प्रत्यक्ष कहते हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले आ जाता है श्रवण प्रत्यक्ष, जो कि ऑडिटरी परसेप्शन होता है, मतलब जो कान से सुनने वाले, मतलब कर्णेंद्रिय द्वारा जो भी ज्ञान होते हैं उनको हम लोग बोलते हैं श्रवण प्रत्यक्ष। वहीं पे आता है त्वाच्य, मतलब जो स्पर्शनेंद्रिय द्वारा ज्ञान होता है। फिर चक्षुष मतलब जो चक्षुरेंद्रिय द्वारा ज्ञान होता है। राशन प्रत्यक्ष मतलब जो रसनेन्द्रिय तथा घ्राणस प्रत्यक्ष मतलब जो घ्राणेंद्रिय। तो इस तरह से जो हमारे बाह्य पंच इंद्रिय हैं उनके द्वारा जितने भी ज्ञान होते हैं या फिर जितने भी प्रत्यक्षिक चीज़ें हमें पता चलती हों उसको क्या बोला जाता है, बाह्य लौकिक प्रत्यक्ष। दूसरा आता है अभ्यंतर लौकिक। अभ्यंतर लौकिक प्रत्यक्ष क्या होता है कि इसमें मानस प्रत्यक्ष भी कहते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है केवल मन द्वारा ग्राह्य होने वाले एक ही प्रकार का है। इसमें जैसे सुख दुख आदि का ज्ञान होता है। तो बाह्य जो इंद्रिय है उनसे क्या पता चलता है, वस्तु का ज्ञान चल, पता चलता है। लेकिन जो हमारे अभ्यंतर लौकिक प्रत्यक्ष उससे मन की स्थिति का ज्ञान होता है या फिर मेंटल परसेप्शन जिसे कहते हैं। इसमें सुख दुख इच्छा द्वेष आदि जो भी मानसिक भाव रहते हैं उनका ज्ञान देखने को मिलता है। तो एक बार हम प्रत्यक्ष प्रमाण का जो भेद है उनको टेबुलर फॉर्म में देख लेते हैं। तो सबसे पहले प्रत्यक्ष प्रमाण का हम लोग ने देखा कि दो मुख्य भेद होते हैं, एक निर्विकल्पक प्रत्यक्ष और दूसरा savikalpak प्रत्यक्ष। तो savikalpak प्रत्यक्ष में हम लोग ने वापस देखा कि दो भेद होते हैं, एक लौकिक प्रत्यक्ष, दूसरा अलौकिक प्रत्यक्ष। अब लौकिक प्रत्यक्ष में हम लोग ने देखा था कि बाह्य और अभ्यंतर भेद देख लिया है। बाह्य में क्या होता है, जो भी पंच ज्ञानेंद्रिय है उनके द्वारा जितने भी प्रत्यक्ष ज्ञान होते हैं उनको बाह्य प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं। वहीं पे जो अभ्यंतर था उसमें क्या हो रहा था, मानस ज्ञान हो रहा था। अब इसके बाद हम देखेंगे कि अलौकिक जो प्रत्यक्ष है उसके बारे में बात करेंगे, तो जिसमें क्या होता है कि इंद्रियों से प्रत्यक्ष संबंध नहीं बन पाता, ऐसे ज्ञान को क्या बोला जाता है, अलौकिक। आगे हम बात करेंगे जिसमें तीन भेद देखने को मिलते हैं, सामान्य लक्षण, ज्ञान लक्षण और योगज। और योगज में वापस हमें दो भेद देखने को मिलते हैं, युक्ति और युजा। और ये जो हम लोग ने पांच बाह्य प्रत्यक्ष देखे हैं, इसमें आते हैं बहुत सारे सन्निकर्ष, तो जो हम आगे के वीडियोस बनेंगे जिसमें इंद्रिय के बारे में पढ़ेंगे उसमें हम ये टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो अब हम देखने चलते हैं अलौकिक प्रत्यक्ष के बारे में। तो लौकिक प्रत्यक्ष के बाद अब हम अलौकिक प्रत्यक्ष की बात करेंगे। तो विषयों का इंद्रियों से प्रत्यक्ष संबंध हुए बिना ही प्रत्यक्ष का ज्ञान होना अलौकिक प्रत्यक्ष होता है। मतलब जैसे हम लोग क्या देख रहे थे कि लौकिक प्रत्यक्ष में क्या हो रहा था, डायरेक्ट परसेप्शन हो रहा था, मतलब डायरेक्ट हमारे आंखों के सामने चीज़ हो रही थी, तो उसको हम लोग क्या बोल दे रहे थे, लौकिक प्रत्यक्ष, मतलब डायरेक्ट संबंध हो रहा था। लेकिन यहाँ पे बिना संबंध, बिना प्रत्यक्ष संबंध हुए भी प्रत्यक्ष का ज्ञान जब होता है तो उसे अलौकिक प्रत्यक्ष कहते हैं। इसमें हमें बेसिकली तीन भेद देखने को मिलता है, जो हम लोग ने अभी टेबुलर फॉर्म में देखा था। तीन भेद होते हैं, कौन कौन से, समान लक्षण प्रत्याशक्ति, ज्ञान लक्षण प्रत्याशक्ति और योगज प्रत्यक्ष। तो हम तीनों के बारे में इंडिविजुअली देखते हैं। तो सबसे पहले समान लक्षण प्रत्याशक्ति क्या होता है कि एक विषय को प्रत्यक्षतः देखकर उस विषय से संबंधित वर्ग के अन्य विषयों का बिना प्रत्यक्षतः देखे ज्ञान करना समान लक्षण प्रत्याशक्ति कहलाता है। मतलब कोई एक स्पेसीज है, ठीक है, तो उस स्पेसीज के किसी एक इंडिविजुअल को भी देख लेते तो हम उस स्पेसीज के सारे जो इंडिविजुअल्स हैं उनका ज्ञान कर सकते हैं। तो वही बताया गया कि किसी भी एक संबंधित वर्ग के एक व्यक्ति को या फिर एक विषय को देखकर उसके अन्य विषयों का भी ज्ञान कर लेना, इसी को समान लक्षण प्रत्याशक्ति कहा जाता है। अब उदाहरण देखते हैं तो एक गाय को प्रत्यक्ष देखकर अन्य गायों को बिना देखे ही ज्ञान कर लेना, मतलब एक गाय देख लिए तो हमें पता चल सकता है ना कि जो दूसरी गायें भी रहेंगी वो क्या रहेंगे, इनके जैसी ही रहेंगी। उसी के साथ साथ दूसरा क्या बोला कि चावल के एक दाने को स्पर्श से परीक्षा कर संपूर्ण चावलों के पके होने का ज्ञान करना है। मतलब कोई चावल पकाता है रसोई घर में तो क्या करता है, चावल के किसी एक दाने को लेता है और उसके अनुसार जितने भी दाने रहते हैं ये समझ लेता है कि अगर ये दाना पक चुका है तो अन्य दाने भी क्या रहेंगे, पक चुके रहेंगे। तो मतलब किसी भी एक संबंधित वर्ग के किसी एक विषय का ज्ञान करके उनके अन्य विषयों का भी ज्ञान कर लेना ही क्या कहलाता है, सामान्य लक्षण प्रत्याशक्ति जाना जाता है। नेक्स्ट आता है इसमें ज्ञान लक्षण प्रत्याशक्ति। ज्ञान लक्षण प्रत्याशक्ति क्या होता है कि एक ज्ञान इंद्रिय का अपने विषय से प्रत्यक्ष संबंध होकर अन्य ज्ञान इंद्रिय का बिना प्रत्यक्ष संबंध हुए भी उसके विषय का ज्ञान होना लक्षण प्रत्याशक्ति कहलाता है। मतलब मान के चलो हमारे पास पांच ज्ञानेंद्रिय हैं, पांच ज्ञानेंद्रियों में से किसी एक ज्ञानेंद्रिय क्या कर रही है, अपने विषय का ज्ञान कर ले रही है। इसके बाद दूसरे जो ज्ञानेंद्रिय है उसको बिना उसको प्रत्यक्ष किए ही डायरेक्ट उसका अपने आप ज्ञान हो जाना, ये क्या होता है, ज्ञान लक्षण प्रत्याशक्ति कहलाता है। जैसे अगर एक बर्फ का टुकड़ा है तो उसको देखकर उसे स्पर्श किए बिना ही उसकी शीतलता का ज्ञान हो जाता है। तो यहाँ पे चक्षुरेंद्रिय का क्या हो रहा है, अपने विषय बर्फ से तो प्रत्यक्ष संबंध है लेकिन स्पर्श इंद्रिय का नहीं। मतलब क्या हो रहा है कि जो बर्फ है उसको हम सामने रख रहे हैं तो चक्षुरेंद्रिय द्वारा उसको प्रत्यक्ष देखा जा रहा है तो उससे उसके बर्फ पता चल जा रहा है कि बर्फ है, लेकिन उसको हम लोग टच नहीं करा रहे हैं पर्सन को, फिर भी उसको समझ में आ जाता है कि ये कैसा रहेगा, ठंडा रहेगा, शीत वर्ण का रहेगा या शीत स्पर्श का रहेगा। तो एक ज्ञानेंद्रिय का अपने विषय से सन्निकर्ष होने पे दूसरे ज्ञानेंद्रिय को अपने आप ही जब उसका अर्थ पता चल जाता है, ऐसे प्रत्यक्ष को ज्ञान लक्षण प्रत्याशक्ति प्रत्यक्ष कहा जाता है। इसके बाद थर्ड आता है इसमें योगस प्रत्यक्ष। योगा अभ्यास से प्रत्यक्ष ज्ञान को, प्राप्त ज्ञान को योगस प्रत्यक्ष कहते हैं। मतलब जो ज्ञान न तो किसी एक वर्ग को देखकर, न किसी एक ज्ञानेंद्रिय के संयोग से, बल्कि जो प्रत्यक्ष हमें कैसे प्राप्त होता है, योगा अभ्यास से, उसे क्या कहा जाता है, योगस प्रत्यक्ष कहा जाता है। अब इसमें क्या रहता है, जैसे भूतकाल का या फिर भविष्य काल का ज्ञान हो पाना, जो कि योगाभ्यास द्वारा ही मुमकिन है, जिसमें पुनः दो भेद देखने को मिलते हैं, युक्त और युजान। तो जो युक्त क्या होता है बेसिकली कि योगी पुरुषों को सभी पदार्थों का सदैव ज्ञान होता है, इसे युक्त कहते हैं। जो योगी पुरुष हैं वो कैसे रहते हैं, त्रिकालदर्शी रहते हैं, तो उनको भविष्य का और भूतकाल का सभी का ज्ञान होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, युक्त बोलते हैं। वहीं पे युजान क्या होता है कि ये चिंतापरक है, मतलब ध्यान की सहायता से या समाधि के द्वारा किसी वस्तु का ज्ञान किया जाए तो उसे युजान कहते हैं। अब अगला विषय आता है हमारा प्रत्यक्ष अनुपलब्धिकरण। प्रत्यक्ष अनुपलब्धिकरण मतलब क्या होता है, हिंड्रेंस इन डायरेक्ट परसेप्शन। मतलब कोई भी चीज़ अगर हमारे सामने है तो उसका ज्ञान करने में हमें क्या-क्या चीज़ें बाधा प्रकट कर रही हैं, उसको क्या बोला जाता है, प्रत्यक्ष अनुपलब्धिकरण। प्रत्यक्ष अनुपलब्धिकरण। तो इसमें क्या बताया गया कि प्रत्यक्ष उपस्थित हुए भी कभी-कभी विषयों का ज्ञान नहीं होता, यहाँ इंद्रिय एवं उनके अर्थों का सन्निकर्ष होते हुए भी कुछ बाधक कारणों के कारण या तो प्रत्यक्ष ज्ञान नहीं हो पाता या फिर दोषपूर्ण ज्ञान होता है। आचार्य चरक जो है कुछ निम्नलिखित बाधाकरण चीजें बताते हैं। मतलब सामने तो जो वस्तु रखी है फिर भी क्या होता है कि उसका डायरेक्ट परसेप्शन नहीं हो पाता, या फिर जो भी परसेप्शन होता है वो कैसा होता है, रॉन्ग परसेप्शन होता है। तो ये क्या है, इसको ही हम लोग बोलते हैं प्रत्यक्ष अनुपलब्धिकरण या फिर हिंड्रेंस इन डायरेक्ट परसेप्शन या फिर प्रत्यक्ष बाधक भाव। तो इसमें क्या क्या चीज़ें आते हैं? इसमें आठ फैक्टर्स बेसिकली बताए गए, जिसमें आता है अति सन्निकर्षात, मतलब कोई वस्तु बहुत ज़्यादा समीप होना, अति प्रकाशात मतलब बहुत ज़्यादा दूर होना, आवरणात मतलब कोई चीज़ सामने रखे उसको किसी चीज़ से कवर कर दिया गया हो, करण दौर्बल्यात मतलब हमारे जो सेंस ऑर्गन है ज्ञानेंद्रिय है वो थोड़े कम काम कर पा रहे हैं, या फिर मनो अवस्थानात मतलब सही से माइंड का अटेंशन नहीं है, फिर समान अभिहरात मतलब दो सेम चीज़ें देखने की वजह से, अभिभावात मतलब कि वहाँ पे कोई सेम दो चीज़ें हैं तो एक बड़ी चीज़ की वजह से जो छोटी चीज़ है वो ढक जाना उसको अभिभावात कहते हैं, और अति सौक्ष्म्यात मतलब जो वस्तु है वो बहुत ज़्यादा छोटी है। तो ये सारे कारण हो सकते हैं जिसके वजह से सामने वस्तु रखने के बावजूद भी हम उसका प्रत्यक्ष ज्ञान नहीं कर पाते हैं। तो हम एक एक जो कारण बताए गए उनको इंडिविजुअली देखते हैं। तो इसमें सबसे पहले बताया गया है अति सन्निकर्षात। तो अति सन्निकर्षात मतलब यह दोष केवल नेत्र से संबंधित प्रत्यक्ष में उत्पन्न होता है। यदि कोई वस्तु विशेष नेत्र के अत्यंत समीप होती तो वो दिखाई नहीं देती। जैसे किसी पुस्तक को नेत्र के अत्यंत समीप लाया जाए तो वहाँ के अक्षर दिखाई नहीं देते। मतलब कोई वस्तु है उसको आंखों के बहुत समीप लाने की वजह से जो मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए आंख और ऑब्जेक्ट के बीच में वो नहीं रहता, तो फिर क्या होता है वस्तु का अच्छे से ज्ञान नहीं हो पाता। तो इसी को बोला जाता है अति सन्निकर्षात बाधा। उसके बाद नेक्स्ट आता है अति विप्रकर्षात। अति विप्रकर्षात मतलब कि अति दूर होना। यदि कोई वस्तु क्या रहता है अति दूर हो तो उससे भी इंद्रियों से नहीं जाना जाता या फिर कठिनाई से जाना जाता है। जैसे आकाश में उड़ने वाला हवाई जहाज कभी-कभी अत्यंत दूर होने से क्या होता है दिखाई नहीं देता। फिर थर्ड आता है आवरणात। आवरणात मतलब किसी वस्तु या फिर आवरण से ढके होने पर भी जो चीज़ सामने है फिर भी नहीं दिखाई देती। मान के चलो सामने कोई वस्तु रखी हो और उसको मैंने पर्दे से ढक दिया तो यहाँ तो पता चलो चल रहा है कि वस्तु है, लेकिन अंदर कौन सी वस्तु है उसका प्रत्यक्ष ज्ञान न हो पाना, इसी को बोलते हैं आवरणात बाधा कारक। उसके बाद आता है करण दौर्बल्यात, मतलब यहाँ इंद्रियों की दुर्बलता के कारण प्रत्यक्ष ज्ञान नहीं हो पाता। मतलब क्या है, कोई सामने वस्तु है लेकिन क्या है हमारे आँख की रोशनी चली गई या फिर ब्लाइंडनेस हो गया, तो वो सारी चीज़ें क्या हो गई करण दौर्बल्यात में आ गई। फिर मनो अवस्थानात मतलब मन यदि एक जगह न हो तो उसका इंद्रियों के साथ सहयोग नहीं हो पाता और परिणामतः प्रत्यक्ष का ज्ञान नहीं हो पाता। जैसा हम लोग ने देखा था कि आत्मा इंद्रिय मनो अर्थानाम सन्निकर्षात प्रवर्तते, मतलब जब मन आत्मा अर्थ आदि का जब क्या होता है सन्निकर्ष होता है तब जाके हमें क्या होता है ज्ञान होता है। लेकिन कभी-कभी मन क्या रहता है एक जगह पर केंद्रित न होने के कारण इनका सहयोग नहीं होता और इसकी वजह से प्रत्यक्ष ज्ञान नहीं हो पाता, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं मनो अवस्थानात बाधा कारक। इसके बाद नेक्स्ट आता है समान अभिहरात, मतलब यदि एक जैसी कई वस्तुएं साथ हो तो उसमें अल, उनको अलग-अलग नहीं जाना जा सकता। जैसे छाता लेकर चल रहे समूह में यदि कोई व्यक्ति बिना छाता लिए जा रहा हो तो उसका ज्ञान नहीं हो पाता। मतलब देखो, बोला क्या गया है कि एक पूरा झुंड है, मान के चलो शेर का पूरा झुंड है, लेकिन बीच में एक क्या है, कोई सियार है, तो लेकिन पता नहीं चलेगा ना बीच में क्या है वो चल रहा है। तो जिसके वजह से क्या होता है, वैसे ही जैसे बहुत सारे लोग छाता लेके चल रहे हैं, लेकिन बीच में एक क्या पर्सन है जो बिना छाते के चल रहा है, तो छाता ज़्यादा होने की वजह से जो बिना छाता वाला है उसको अच्छे से परसीव करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, समान अभिहारात। फिर आता है अभिभावात। अभिभावात मतलब पराभव, मतलब किसी एक वस्तु के सामने दूसरी वस्तु का दब जाना, जैसे सूर्य प्रकाश में तारों का ज्ञान न हो पाना। तारे तो वहीं पे रहते हैं, उनका प्रकाश भी रहता है, लेकिन दूर होने की वजह से और उनके प्रकाश की कमी होने की वजह से, सूर्य का ज़्यादा प्रकाश होने की वजह से सूर्य के प्रकाश के सामने जो तारे रहते हैं उनका ज्ञान नहीं हो पाता। मतलब एक वस्तु के सामने आ जाने की वजह से उसके पीछे वाली वस्तु का ज्ञान न हो पाना, इसी को अभिभावात कहते हैं। और आता है लास्ट में जो अनुपलब्धि कारण है वो होता है अति सूक्ष्म, मतलब विषय अति सूक्ष्म होने पर भी प्रत्यक्ष ज्ञान नहीं हो पाता। जैसे वायु के साथ में क्या रहता है, धूलिकण जो रहते हैं, छोटे छोटे कंटक रहते हैं, द्वैणुक रहते हैं, त्रैणुक रहते हैं, वो क्या होता है, दिखाई नहीं देते। तो यहाँ पे क्या है कि वायु के साथ बहने के कारण ये जो धूलिकण है ये क्या है, अत्यंत सूक्ष्म होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, जिनके कारण इन्हें डायरेक्ट देखा नहीं जा सकते, डायरेक्ट परसीव नहीं किया जा सकता। तो ये सभी आठ जो है ये बाधा कारक बताए गए हैं। इस पे क्वेश्चंस आते हैं जिसमें आपको पूछा जाएगा कि प्रत्यक्ष अनुपलब्धिकरण के कारण या फिर बाधा कारक घटक है वो बताइए। अब हम देखते हैं नेक्स्ट प्रत्यक्ष ज्ञान का विस्तार। तो इसमें क्या बताया गया कि प्रत्यक्ष ज्ञान का विस्तार से तात्पर्य क्या है कि विविध यंत्रों द्वारा प्रत्यक्ष ज्ञान की सीमाओं को बढ़ाना। जैसे नेत्र की दुर्बलता, कभी-कभी क्या होता है अगर आँख की रोशनी चली जाती है तो ऐसे में हम लोग क्या करते हैं, चश्मे का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे जो चश्मा है वो क्या कर रहा है, नेत्र जो नेत्र द्वारा जो प्रत्यक्ष ज्ञान होने वाला है उसका विस्तार करता है, या फिर कॉन्टैक्ट लेंस का प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ कान की दुर्बलता में हम लोग हियरिंग एड्स का यूज़ करते हैं। वहीं पे जो चीज़ें डायरेक्ट प्रत्यक्ष नहीं देख सकते उसमें एक्सरे, सीटी स्कैन, ये सभी क्या है, प्रत्यक्ष ज्ञान का विस्तार करती हैं। मतलब जो चीज़ें हम पहले प्रत्यक्ष नहीं देख सकते थे, सिर्फ अनुमान कर सकते थे, उनका भी करणों द्वारा ज्ञान होता है, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रत्यक्ष ज्ञान के विस्तार कारक। लास्ट में आता है प्रत्यक्ष की उपयोगिता। मतलब जो हम प्रत्यक्ष इतना पढ़ रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं, क्या फैक्ट है या फिर क्या चीज़ें हैं, किसके कारण हमें लगता है कि ये ज़्यादा उपयोगिता देखने को मिल सकती है या फिर इसका इम्पोर्टेंस है आयुर्वेद में। तो क्या बोला गया है कि प्रत्यक्ष परीक्षा से सभी इंद्रियों से रोगी के शरीर में रहने वाले विषयों की परीक्षा की जा सकती है। प्रत्यक्ष जो प्रमाण है उसके द्वारा क्या हो गया, जो भी रोगी है या फिर रुग्ण है उनके शरीर की या फिर उनमें शरीर में रहने वाले जो भी विषय हैं उनकी परीक्षा क्या है की जा सकती है प्रत्यक्ष प्रमाण द्वारा। इसीलिए प्रत्यक्ष क्या है, इंपॉर्टेंट है इन द आयुर्वेदिक शास्त्र। तो इसमें सबसे पहले बताया गया कि रुग्ण में कौन-कौन सी परीक्षाएं हम लोग कर सकते हैं इस प्रत्यक्ष द्वारा। तो इसमें आता है स्रोत द्वारा परीक्ष विषय में सबसे पहले जिसमें हम लोग ऑस्कल्टेशन करते हैं तो इसमें आंतों की आवाज़, संधियों में कोई स्फुटन की आवाज़ या फिर अंगुलों पर्वों का फटना या फिर स्वरभेद, ये सभी क्या है, हम लोग श्रोतेंद्रिय द्वारा इस परीक्षा कर सकते हैं। वहीं पे चक्षु द्वारा परीक्षा विषय में वर्ण, आकार, प्रमाण, छाया आदि परीक्षा चक्षु, मतलब कोई रुग्ण आ रहा है तो हम उसका वर्ण देख सकते हैं कि कहीं पे कोई डिस्कलरेशन नहीं है, कोई उसके बॉडी में डिस्फिगरेशन नहीं हुआ है, कहीं पे छाइयाँ पड़ गई, ये सारी चीज़ों की परीक्षा किसके द्वारा, चक्षु द्वारा हो सकते हैं। इसके बाद घ्राण द्वारा परीक्षा विषय तो विकृत गंध आदि की परीक्षा क्या होती है, घ्राण द्वारा की जाती है। वहीं पे स्पर्श द्वारा परीक्षा विषय में प्राकृत है या फिर विकृत स्पर्श, मतलब कि रूखा है शरीर में या फिर ज़्यादा स्निग्धता है, ये सारी परीक्षाएं किसके द्वारा, स्पर्श द्वारा होती हैं। बेसिकली यहाँ पे रसनेंद्रिय है उसका कोई परीक्षा नहीं करते क्योंकि ये डायरेक्ट कॉन्टेक्ट बेसिकली बचाया जाता है in case of the patients. अब तो यही इसी के साथ हमारा जो प्रत्यक्ष प्रमाण है वो खत्म होता है। तो हम लोग ने देख लेते हैं एक बार कि प्रत्यक्ष प्रमाण में हम लोग ने क्या, तो प्रत्यक्ष की निरुक्ति देखा हम लोग ने, फिर प्रत्यक्ष प्रमाण के लक्षण देखे, प्रत्यक्ष प्रमाण के भेद देखे, प्रत्यक्ष अनुपलब्धिकरण के जो आठ हम लोग ने रीजंस देखे, प्रत्यक्ष ज्ञान का विस्तार करने वाले ये देखे, और प्रत्यक्ष की क्या उपयोगिता है आयुर्वेद शास्त्र में, ये सारे विषय आज हम लोग ने प्रत्यक्ष प्रमाण में कवर किए हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको फर्दर वीडियो से रिलेटेड अपडेट्स मिलते रहे। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे आपको videos related and the notes related updates provide हो जाते हैं।